लोकसभा चुनावों में साल भर से कम का वक्त बचा हुआ है और इस बार मुकाबला बेहद कड़ा माना जा रहा है। 2019 की गलतियों से विपक्ष ने सबक लिया है तो वहीं BJP के लिए 10 साल की सत्ता के बाद वापसी इस बार आसान नहीं दिखाई दे रही है। इस बीच सर्वे एजेंसी CSDS ने दावा किया है कि अगर विपक्ष अपनी रणनीति सही तरीके से बनाने में कामयाब हुआ तो BJP को विपक्ष में बैठना होगा। तो क्या अनुमान है सर्वे एजेंसी का, रिपोर्ट में देखिए।
2014 से देश की सत्ता पर काबिज BJP के लिए 2024 बेहद मुश्किलों भरा हो सकता है। पार्टी के हाथ से बाजी फिसलती दिखाई दे रही है। BJP के खिलाफ मजबूत विपक्षी एकता बनती दिख रही है और अगर विपक्ष चुनावों तक एकजुट रहता है तो फिर BJP को विपक्ष में ही बैठना पड़ेगा, क्योंकि CSDS के सर्वे में जो सामने आया है वो बेहद चौंकाने वाला है। CSDS के आंकड़ों में सामने आया है कि अगर विपक्षी मोर्चा दमदारी से लड़ता है, BJP विरोधी पार्टियां साथ आती हैं, तो वो आसानी से BJP को हरा देगा। CSDS ने 2019 के चुनावी आंकड़ों के हवाले से बताया, मजबूत विपक्षी गठबंधन BJP को 235-240 सीटों पर ही रोक देगा, जबकि विपक्ष को 300-305 सीटें मिल जाएंगी, जबकि 2019 में अकेले BJP को ही 303 सीटें मिल गई थी, जबकि गठबंधन के साथ यह आंकड़ा 350 के करीब पहुंच गया था। ऐसे में अगर पिछले चुनावों की तुलना में BJP का वोट शेयर एक प्रतिशत घटता है तो सीटें कम से कम पांच कम हो जाएंगी। वोट शेयर दो प्रतिशत कम होने पर BJP गठबंधन 210-215 सीटों पर रुक जाएगा, जबकि विपक्षी गठबंधन 325 से 330 सीटों पर कब्जा जमा लेगा। अगर मजबूत विपक्षी एकता बनती है तो इस बात की संभावना ज्यादा है कि BJP गठबंधन 200 से 225 सीटों के आसपास ही सिमट जाएगा। इन आंकड़ों से साफ है कि मजबूत विपक्षी एकता के आगे BJP कमजोर साबित होगी और इसी के चलते BJP घबराई हुई दिखाई दे रही है। ईडी और सीबीआई की छापेमारी भी इसी के चलते तेज हो गई है। विपक्षी दल लगातार आरोप लगा रहे हैं कि केंद्रीय एजेंसियों का इस्तेमाल विपक्षी एकता को कमजोर करने के लिए किया जा रहा है। db live ki report.